Punjab Kesari में आप सबका स्वागत है। मैं हूं चंद्रशेखर धरनी। Anil Dhantori Congress छोड़कर बीजेपी में शामिल हो चुके हैं, बीजेपी में हैं और राष्ट्रीय स्तर पर कांग्रेस संगठन से जुड़े रहे हैं। बातचीत करेंगे धंतोड़ी जी से, पूर्व विधायक भी हैं शाहबाद मारकंडा से। धंतोड़ी जी, स्वागत है आपका।
जी धन्यवाद।
धंतोड़ी जी, सरकार के तीन हजार दिन पूरे हो गए, अब आप भाजपा में हैं। भाजपा के इन तीन हजार दिनों का एनालिसिस करना हो, किस तरह से करेंगे आप?
देखिए, प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं है। माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी के नेतृत्व में हरियाणा ने पिछले तीन हजार दिनों में, आठ सालों में इस प्रदेश का चहुमुखी विकास किया है। और आप देख सकते हैं, मैं पहली बात ये कहूँगा कि सबका साथ सबका विकास और सबके प्रयास से ये हरियाणा दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की कर रहा है। आप किसी भी क्षेत्र में जाएं, सबसे बड़ी बात तो है कि ना यहाँ जातिवाद है, ना परिवारवाद है, ना क्षेत्रवाद है। ये सबसे बड़ी बात है। स्वाभिमान से सब लोग जीते हैं। और स्वाभिमान की प्रकाष्ठा की अगर बात करूं तो मनोहर लाल जी ने हर व्यक्ति, अंत्योदय की बात मनोहर लाल जी करते हैं और उन्होंने वो प्रत्यक्ष रूप से दिखाया भी है कि उनकी जो सोच है वो किस तरीके से आगे लेके जाना चाहते हैं हरियाणा को। पहली बात, अभी आ, मैं पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी का एक बयान सुन रहा था उनकी यात्रा के दौरान। वो कह रहे हैं कि हमें ये समझ में नहीं आया कि सड़क में खड्डे थे या खड्डों में सड़क थी। मैं पूर्व मुख्यमंत्री से पूछना चाहता हूं, हुड्डा जी, आपने सवाल कर दिया। पहली बात तो नेशनल हाईवे पे ऐसी कोई बात देखने को नहीं मिली। हम लोग करोड़ लाखों लोग रोज गुजरते हैं, लाखों वाहन वहां से रोज गुजरते हैं, कोई खड्डे सड़क पे मुझे नजर नहीं आए। लेकिन शायद उनको देखने का नजरिया, उम्र का तकाजा भी है। और मैं उनको याद दिलवाना चाहता हूं कि उन्होंने भरपूर क्षेत्रवाद अपने समय में किया। सबसे पहला उदाहरण मैं उनको देना चाहता हूं, और मैं कभी तथ्यों से परे बात नहीं करता, मैं जो भी बात करता हूं तथ्यों पर आधारित बात करता हूं। माननीय हुड्डा जी, आपने पंचकूला से लेकर के जो यमुनानगर तक, जगाधरी तक हाईवे जाता है, चार साल उसको पेंडिंग रखा अपने कार्यकाल में। और जब माननीय मनोहर लाल जी की सरकार आई, उन्होंने आने के बाद उस हाईवे को बनाया। आप देख सकते हैं, प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं है, मैं तथ्यों की बात कर रहा हूं। और तथ्य यह है कि मनोहर लाल जी के नेतृत्व वाली भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने इस हाईवे को बनाया, पंचकूला से जो यमुनानगर हाईवे जाता है। दूसरा उदाहरण, अंबाला हिसार रोड, वो भी पूर्व मुख्यमंत्री हुड्डा जी के समय में अप्रूव्ड था और पांच साल उस पर भी कोई कार्य नहीं हुआ आपके समय में हुड्डा जी। ये भी सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूं।
और ये जब माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी की सरकार आई, उसमें उन्होंने अंबाला हिसार रोड को बनाया, ये भी प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं, आपके सामने बनाया। तो मैं, मेरा कहने का, मैं क्यों भाजपा मैंने ज्वाइन की कि ना यहाँ जातिवाद है, ना यहाँ परिवारवाद है, ना यहाँ क्षेत्रवाद है। अगर यहाँ, यहाँ कोई वाद नहीं है। और भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी की जो सरकार थी उसमें वादी वाद और वादों में विवाद थे।
धंतोड़ी जी, अगर जिक्र किया जाए, क्योंकि सरकार मिशन 2024 को लेकर चल रही है, कोई भी राजनीतिक दल हो उनका विशेष फोकस उसी पर है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा, Deepender Hooda भी इसी के लिए संघर्षरत हैं। कांग्रेस के कुछ एमएलए दीपेंद्र सिंह हुड्डा को भावी सीएम प्रोजेक्ट कर रहे हैं, कुछ भूपेंद्र सिंह हुड्डा को प्रोजेक्ट कर रहे हैं।
देखिए, हाँ, मैंने सुना कल एक विधायक जी बोल रहे हैं कि अगला मुख्यमंत्री हरियाणा का Deepender Hooda होगा। निश्चित रूप से हर इंसान कोशिश करता है, करनी भी चाहिए, नौजवान है Deepender Hooda. और लेकिन मैंने शायद आप ही को एक इंटरव्यू दिया था कि अभी दीपेंद्र भाई को जो है आ, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी और अपने आप को मजबूत करना पड़ेगा। अभी राजनीतिक रूप से Deepender Hooda जो हैं बहुत कमजोर हैं, वो समझ नहीं है, राजनीति का ज्ञान नहीं है उनको। सिर्फ आ, कि उनके पिताजी एक पूर्व मुख्यमंत्री रहे, अनुभवहीन है। बेशक वो चार बार के एमपी हैं, तीन बार वो लोकसभा चुन करके आए और एक बार वो अभी राज्यसभा के सदस्य हैं, लेकिन ना तो वो संगठन में कभी उन्होंने कार्य किया। और यही लड़ाई मैं आपको बताना चाहूंगा, यही लड़ाई जब 2024 का चुनाव के बाद अभी से शुरू है, जब आप देख रहे हैं कि आप ही, आप ही की जुबानी है कि कुछ लोग तो कह रहे हैं कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा मुख्यमंत्री होंगे और कुछ लोग कह रहे हैं दीपेंद्र सिंह हुड्डा मुख्यमंत्री होंगे। पिता और पुत्र में ही रेस लगी है कि कौन मुख्यमंत्री होगा, और बाकी और कांग्रेस के जो वरिष्ठ नेता हैं वो भी कह रहे हैं हम मुख्यमंत्री होंगे, तो कैसे कांग्रेस आएगी?
एक सवाल और कांग्रेस का आपसे लूंगा, क्योंकि कांग्रेस का अनुभव आपका बहुत लंबा रहा है। कुमारी शैलजा, रणदीप सिंह सुरजेवाला, कुमारी शैलजा और भूपिंदर सिंह हुड्डा, कांग्रेस के जितने गुट हैं राहुल गांधी की Bharat Jodo Yatra के दौरान एक साथ तो नजर आए, चित्रों में तो नजर आए।
देखिए, मैं उनके ऊपर कोई कटाक्ष या कोई इसी तरीके की कोई टिप्पणी नहीं करना चाहता, वो उनकी पार्टी का अंदरूनी मामला है। लेकिन इस सबसे भाजपा को फायदा है, भारतीय जनता पार्टी को यह फायदा है कि गुटों के बीच में बटी हुई कांग्रेस कभी पनप नहीं पाएगी। ये मेरा 25 साल का अनुभव कांग्रेस पार्टी का रहा है और यही सबसे मुख्य कारण है कि ना तो वहां नेता है, ना वो सोच है, ना नीयत है, ना नीति है। जब जिस राजनेता की ना नीयत हो ना नीति हो, कैसे पार्टी आगे बढ़ेगी और कैसे वो देश या प्रदेश को आगे लेकर के जाएंगे।
जीटी रोड बेल्ट, Congress का विशेष फोकस है, बीजेपी का गढ़ कहा जाता है जीटी रोड को, कैसे बीजेपी संभाल कर रखे?
जी। देखिए, निश्चित रूप से मनोहर लाल जी के नेतृत्व वाली भाजपा की सरकार ने, हरियाणा की सरकार ने पिछले आठ सालों में इस उत्तरी हरियाणा को, जिसको उत्तरी हरियाणा कहा जाता है, जिसको जीटी रोड बेल्ट आपने कहा है, निश्चित रूप से भाजपा की, भारतीय जनता पार्टी की पूरी तरीके से पकड़ है और आ, लोगों में पकड़ है। लोग चाहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी का 2024 में भी नेतृत्व हो और वो नेतृत्व मनोहर लाल जी भरपूर कर रहे हैं। और मैं नहीं समझता कि आ, कोई आने वाले समय में कोई दिक्कत होने वाली है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मनोहर लाल जी हर कार्यकर्ता को, चाहे वो छोटा कार्यकर्ता है या बड़ा कार्यकर्ता है, चाहे वो नेता है, एमएलए है या एमपी है, सबको समान और सबको साथ लेकर के चलते हैं। यही सबसे बड़ी मनोहर लाल जी की खासियत है और यही कुंजी उनके पास है कि छोटे से छोटे कार्यकर्ता का सम्मान करते हैं।
अमित शाह जी हरियाणा में आने जा रहे हैं, कार्यक्रम भी बीजेपी संगठन के तरफ से रखा गया है। एक तरह से इसको चुनावी शंखनाद माना जा रहा है क्योंकि मिशन 2024 लोकसभा भी है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व ने लगभग तीन दिन पहले आपके सामने राष्ट्रीय कार्यकारिणी की मीटिंग हुई और सबसे पहले तो मैं बधाई देना चाहता हूं कि भाजपा, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को उनके पूर्व में किए हुए काम की वजह से हमारे शीर्ष नेतृत्व ने दोबारा से उनको राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया, उनको बधाई। दूसरा, आदरणीय नड्डा जी के नेतृत्व में भाजपा ने बहुत मेहनत की है और हरियाणा की अगर बात करें, हरियाणा के प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय धनखड़ जी के नेतृत्व में हरियाणा भाजपा जो है दिन रात कार्यकर्ता, और उन्होंने अभी जो लक्ष्य रखा है कि चालीस लाख से ज़्यादा पन्ना प्रमुख बनाएंगे और लेकर के चलेंगे, लोगों को जोड़ेंगे, ये बहुत बड़ा मैसेज है और आज भी हमारी एक मीटिंग जारी है। तो माननीय अमित शाह जी आ रहे हैं हरियाणा में, आपने जो सवाल किया है, निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी और पार्टियों के मुकाबले जो है अपनी तैयारी पहले ही कर देती है और यही एक जीत का मंत्र है आदरणीय मोदी जी का कि पूरे देश में आज नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी और नरेंद्र मोदी जी का नाम है।
धंतोड़ी साहब, एक सवाल और लूंगा, राजनीति से सीधा जुड़ा हुआ। शाहबाद से आप विधायक रहे हैं पहले, स्कूल की एजुकेशन, कॉलेज की एजुकेशन आपकी यमुनानगर से रही है, अम्बाला में अब आपका निवास है, आप बीजेपी में शामिल हुए हैं।
जी। जी।
राजनीति में जो आदमी होता है वो कार सेवा के लिए तो आता नहीं।
जी।
अब इन क्षेत्रों की जनता, क्योंकि आप सरकार के साथ जुड़े हैं, कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं कोई काम, कोई ना कोई जनहित के काम, पब्लिक इंटरेस्ट की बातें आपसे कहते तो होंगी।
जी, निश्चित रूप से। जब हम पिछले 25 सालों से मैं छात्र राजनीति से आया हूं और संगठन में हमने काम किया है और तीन चुनाव भी हमने लड़े हैं और जैसा भी होता है, जनता हमारे पास आती है तो हम उनके काम के लिए, जो उनके सार्वजनिक काम है, जितनी भी अपने से मेहनत होती है, लगती है, वो करते भी हैं।
आपका प्रमुख एजेंडा क्या है इन क्षेत्रों के लिए? कोई सोच आपकी होगी सीएम साहब से मिलकर ये करवाना है, ये करवाना है?
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी कभी भी मना नहीं करते। मैं दो या चार पांच बार जब भी पिछले तीन महीनों में मैं उनके पास गया हूँ, किसी भी अम्बाला लोकसभा क्षेत्र के जो भी व्यक्ति हैं, तो माननीय मुख्यमंत्री जी हमेशा से आगे बढ़कर एक ही बात उन्होंने कहा कि अनिल जी आप कभी भी आए, सार्वजनिक काम या प्रमुखता से कोई भी काम हो किसी व्यक्ति का, तो वो लेकर के हम जब भी मुख्यमंत्री जी के यहाँ गए तो उन्होंने निश्चित रूप से किया भी है। और मेरी जो सोच है इस क्षेत्र के अंदर कि भैया जो जिस जो जिस इलाके का जो हिस्सा है वो उसको मिलना चाहिए। और 2014 तक यही भेदभाव उत्तरी हरियाणा और इस क्षेत्र के साथ, जिसको आप जीटी रोड बेल्ट बोलते हैं, ये था। और ये भेदभाव उससे पहले कि 10 साल जो है पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने और किया और, और उससे पहले जो लोग थे, तो मैं समझता हूं कि अब ये सही समय आया कि मनोहर लाल जी ने आ, कोई ना तो भेदभाव किया, ना क्षेत्रवाद किया, ना जातिवाद किया, ना कोई पुत्र मोह किया। ऐसा कोई भी क्वेश्चन मार्क मनोहर लाल जी के ऊपर नहीं है। साफ सुथरी छवि के साफ नेता हैं और उनके नेतृत्व में हरियाणा दिन रात प्रगति कर रहा है।
धन्यवाद। तो ये हैं Anil Dhantori, पूर्व विधायक हैं। इनका कहना है कि जो हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ना तो वो पुत्र मोह से घिरे हुए हैं। कटाक्ष में भूपेंद्र सिंह हुड्डा और दीपेंद्र सिंह हुड्डा की बात भी करते हैं। दूसरी अहम बात ये कहते हैं कि ना क्षेत्रवाद ना जातिवाद, सबको एक समान दृष्टि से देखने का जो मुख्यमंत्री मनोहर लाल का एक विजन है, वो मिशन 2024 में भाजपा को तीसरी बार सरकार की सीढ़ियों तक पहुंचाएगा और सरकार बीजेपी ही बनाएगी। अमित शाह जी के दौरे को लेकर इनका कहना है कि निसंदेह अमित शाह जी का हरियाणा में आगमन जो है वो हरियाणा के लिए काफ़ी लाभकारी रहेगा। कैमरामैन संजय सिंह के साथ चंद्रशेखर धरनी, पंजाब केसरी टीवी, Chandigarh.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।